C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का दसवां पाठ Hu Tu Tu Hu Tu Tu पृष्ठ सतहत्तर। Hu Tu Tu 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 Hu Tu Tu. Out out. पाले के एक तरफ़ खड़ी सभी लड़कियाँ ज़ोर से चिल्लाईं, Hu Tu Tu Hu Tu Tu Hu Tu Tu, इधर से पकड़ो, Hu Tu Tu Hu Tu Tu, पैर से पकड़ो, पैर से पैर से, इसका पैर पकड़ लो, Hu Tu Tu Hu Tu Tu, वसुधा इधर आ जा, इधर से पकड़ लेना। अरे श्यामला का हाथ लाइन को ना छुए, हाथ पकड़ लो उसका, Hu Tu Tu Hu Tu Tu, छू ली छू ली, ओह, आउट आउट आउट, सब आउट, हो हो हो, तुम्हारी तो पूरी टीम आउट हो गई। पृष्ठ अठहत्तर। क्या कर रही हैं ये लड़कियाँ? आउट आउट की आवाज़ें आ रही हैं तो मतलब साफ़ है कि कोई खेल खेला जा रहा है। तुम इस खेल को किस नाम से जानती हो? चेडुगुडु, Hu Tu Tu, हाडूडू, छू किटकिट, kabaddi या कुछ और? श्यामला को जब छह लड़कियों ने घेर कर पकड़ लिया तो सबको लगा वह तो आउट हो गई। किसी ने उसके पैर दबोचे, किसी ने हाथ तो किसी ने कमर। पर श्यामला कहाँ छोड़ने वाली थी? घिसट घिसट कर उसने बीच की लाइन छू ही ली। श्यामला ने जब बीच की लाइन छुई तो दूसरे पाले की सारी लड़कियों ने उसको पकड़ा हुआ था, इसलिए वे सारी आउट हो गईं। परंतु रोजी बहस करने लगी। उसका कहना था कि श्यामला की तो सांस टूट गई थी, इसलिए उनकी टीम आउट नहीं थी। श्यामला तो अड़ गई कि उसकी सांस नहीं टूटी थी। उसने यह भी पूछा कि अगर सांस टूट ही गई थी तो सब उसको इतनी देर तक दबोचे क्यों रहीं? काफ़ी बहस हुई, पर अंत में श्यामला की ही जीत हुई। पृष्ठ उनासी। तुम्हारे यहाँ kabaddi की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? श्यामला ने जब बीच की लाइन छुई तो कितनी लड़कियाँ आउट हुई थीं? क्या तुम्हारे पास खेलों के झगड़े निपटाने के तरीके हैं? kabaddi का खेल। तो ऐसा ही है kabaddi का खेल, है ना? खींचा तानी, ज़ोर झपट्टा, दम लगाना, चीखना चिल्लाना, मिट्टी में घिसट जाना है तो हो हल्ले वाला खेल, पर इसमें बहुत सारे नियम भी हैं। मज़ा भी खूब आता है, कसरत भी पूरी हो जाती है। सांस रोक कर kabaddi kabaddi बोलो और भागो दौड़ो, साथ में दूसरे पाले के लोगों को छूने की कोशिश भी करो।
जितनी देर सांस रोक लोगे, उतनी देर दूसरे पाले में अपना कमाल दिखा पाओगे। kabaddi के खेल में शरीर और दिमाग दोनों को ही चलाना पड़ता है। खींचने या रोकने में ताकत लगाओ और साथ ही सोचो कि दूसरी टीम के पाले में किधर से घुसें। कौन है जिसको जल्दी से छूकर अपने पाले में लौट आएँ? अगर पकड़े गए तो बीच की लाइन तक कैसे पहुंचें? पृष्ठ अस्सी। अपनी सांस रोककर kabaddi kabaddi बोल कर देखो, कितनी बार बोल पाए? क्या kabaddi खेलते हुए भी इतनी बार ही बोल पाते हो? क्या कोई अंतर है? अगली बार जब भी kabaddi खेलो तब ध्यान देना कि आँख, हाथ और पैर का कितना ज़बरदस्त तालमेल रखना होता है। श्यामला ने पूरी टीम को एक बार में ही आउट कर दिया। इसका चित्र कॉपी में बनाकर दिखाओ। आउट होना क्या होता है? kabaddi में कब कब आउट होते हैं? कई खेलों में खिलाड़ी को छूना बहुत ज़रूरी होता है, जैसे खो खो के खेल में छूने से आउट होते हैं और छूने से ही बारी भी आती है। ऐसे और खेलों के नाम बताओ जिनमें खिलाड़ी को छूना बहुत ज़रूरी होता है। kabaddi में श्यामला के बीच की लाइन छूने से सब आउट हो गए थे। ऐसे कौन-कौन से खेल हैं जिनमें बीच की लाइन का महत्व होता है? ऐसे कौन से खेल हैं जिनमें खिलाड़ी के अलावा रंगों या चीज़ों को छूते हैं? पृष्ठ इक्यासी। Hu Tu Tu Hu Tu Tu. क्या तुम kabaddi खेलते हो? क्या तुम्हारे स्कूल में लड़कियों की kabaddi की टीम है? क्या तुम्हारे यहाँ लड़कियाँ kabaddi या कोई और बाहर खेले जाने वाले खेल खेलती हैं? क्या कुछ लड़कियाँ नहीं खेलती? वे क्यों नहीं खेलती? चर्चा करो। अच्छा, एक बात बताओ, क्या तुम्हारी दादी और नानी kabaddi खेलती थीं? आज घर जाकर पता करना। कर्णनम मल्लेश्वरी। क्या तुमने अखबार में इनके बारे में पढ़ा है? कर्णनम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर हैं। ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये बारह साल की थीं तभी से वज़न उठाने का अभ्यास करने लगी थीं। अब वे एक बार में 130 किलोग्राम तक वज़न उठा लेती हैं। कर्णनम ने भारत के बाहर उनतीस मेडल जीते हैं। उनकी चार बहनें भी रोज़ वज़न उठाने का अभ्यास करती हैं।
तीनों बहनों की कहानी। यहाँ एक फ़ोटो दी गई है जिसमें तीन बड़ी उम्र की महिलाएँ दिखाई गई हैं। लगती हैं ना दादी नानी, पर हैं ये आम दादियों नानियों से अलग। यह फ़ोटो है तीन बहनों की, ज्वाला, लीला और हीरा। ये मुंबई में रहती हैं। ये तीनों kabaddi खेलती थीं और दूसरों को भी सिखाती थीं। ज्वाला बताती हैं, हम जब छोटे थे तब लोग लड़कियों को यह खेल खेलने नहीं देते थे। लोगों को लगता था कि अगर लड़कियाँ छीना झपटी वाला खेल खेलेंगी तो उनसे कोई शादी नहीं करेगा। kabaddi में लड़कों वाले कपड़े पहनने पड़ते हैं, इसलिए भी लोग खेलने से मना करते थे। पृष्ठ बयासी। तीनों ही बहनें काफ़ी छोटी थीं जब उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। उनकी माँ और मामाओं ने तीनों को पाला। दोनों मामा खो खो और kabaddi खेला करते थे। उन्हीं से यह शौक इन बहनों में भी आया। ज्वाला और लीला बताती हैं, आज से करीब पचास साल पहले जब हमने kabaddi खेलना शुरू किया था तो लड़कियों के पास kabaddi खेलने के मौके नहीं थे। माता पिता भी मदद नहीं करते थे, लेकिन हम सोचते थे कि लड़कियों को kabaddi ज़रूर खेलना चाहिए। माँ और मामाओं ने भी हमें कभी नहीं रोका। हम तीनों ने kabaddi खेलना सीखा और अपने मोहल्ले की कुछ लड़कियों को भी खेल में शामिल किया। हमने kabaddi का एक क्लब बनाया जो आज इतने सालों के बाद भी चल रहा है। याद आए वे दिन। लीला और हीरा अपने मैचों के बारे में बड़े जोश से बताती हैं। कई मैच तो वे बिल्कुल हारते हारते जीती, क्योंकि उन्होंने तो मन में ठान ही लिया था कि कभी हार नहीं माननी है। उन मैचों के दौरान कई बड़ी मज़ेदार घटनाएँ भी हुईं। एक बार वे दूसरे शहर में एक बड़ा मैच खेलने गई थीं। मैच शाम को साढ़े छः बजे शुरू होना था। हम तीन से छः की पिक्चर देखने चले गए। हमने सोचा कि मैच के समय तक तो वापस पहुँच ही जाएँगे। पिक्चर शुरू ही हुई थी कि हॉल में हल्ला मचने लगा। पता चला कि हमारे मामा हमें ढूंढ रहे थे। उनके हाथ में एक टॉर्च थी। वे एक एक करके सबके चेहरों पर रोशनी डालकर पहचानने की कोशिश कर रहे थे। मामा ने वहीं हॉल में ही हमें खूब ज़ोर से डांट लगाई।
उनके जीवन में kabaddi को लेकर कई कठिनाइयाँ आईं, परंतु kabaddi का मज़ा कभी कम नहीं हुआ। सबसे छोटी बहन हीरा तो kabaddi की कोच भी बनी। पृष्ठ तिरासी। ये बहनें चाहती हैं कि तुम जैसे स्कूल के बच्चे अपनी पसंद के खेल खेलें और kabaddi तो खेलें ही। क्या तुमने किसी कोच से कोई खेल सीखा है? कौन सा? क्या तुम किसी को जानते हो जिसने किसी कोच से कोई खेल सीखा हो? चर्चा करो। कोच कैसे सिखाते हैं? कोच किस प्रकार अभ्यास करवाते हैं? खिलाड़ियों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है? क्या तुमने कभी अपनी पसंद के खेल के लिए क्लब बनाने के बारे में सोचा है? मान लो पंद्रह बच्चों को दो टीमों में बंटकर खो खो खेलना है। दोनों टीमों में सात सात खिलाड़ी होंगे। एक खिलाड़ी बच जाएगा, नहीं तो टीमें बराबर नहीं हो पाएँगी। ऐसा होने पर तुम क्या करते हो? क्या तुम कभी बीच का बिच्छू बने हो? उसके बारे में बताओ। हर खेल में कुछ नियम होते हैं। वह खेल उन नियमों के अनुसार ही खेला जाता है। अगर उन नियमों में कुछ बदलाव कर दिया जाए तो देखें खेल में क्या बदलाव आता है। जैसे क्रिकेट में विकेट पर से गुल्लियों के गिरने पर बल्लेबाज आउट हो जाता है। सोचो, अगर नियम हो कि एक ही बार में तीनों विकेट गिर जाएँ तो पूरी टीम ही आउट हो जाएगी। क्या खेल में मज़ा आएगा? इस नियम के अनुसार खेल कर देखो। कुछ अलग-अलग खेलों के नियम तुम भी बनाओ और खेल कर देखो। Hu Tu Tu Hu Tu Tu. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का दसवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.